हेलो सुडेंट वेलकम टोवर यूट्यूब चैनल कॉमर्स परफिशेंसी आज के कलास्वे हम कंपेरिजन जो कर रहे थे यूटिल्टी और इंडिफरेंस करव अंसीज में तुसमें देखेंगे दोनों में बैटर कोना सुपीरियर कोन है तो इससे लास्ट क्लास्वे हमने सिम क्यान नौटिफिकिश्न हों के पास जाए आप विडियो को सबसे पहले देखो आपकी स्टडी भूस्ट अपर हो सूपीरियो धी ओफ इंडिफ्रेंस करवेंसीज में देखता है कि अब यूत्रेंस करुन के बीच में दोनों में बैस्ट कोन ए सबसे पहला जो हमारे पास आ करते हैं जबकि जो हमारे पास indif element होता है इसमें order को use करते हैं original numbers को इस्तेमाल करता है इस कांड से जो indifference करow का जो जड़ा real life में better मना गया है के लिए पारटों ने के साइड की यहां को क्योंकि यहां पर मेजर्मेंट कि या थे utility की वो carding numbers के अंदर की जाती है तो utility subject concept होता है it cannot be measure in carding number कहते है कि subjective concept is consistent को हम carding number के अंदर है जो measure नहीं कर सकते सेम तरिके से कहता हम जो measure करते है length of piece को जैसे कपडे के piece को measure करना easy होता है weight of Lucky Good को weight को मेजर कर सकते हैं लेकिन हम unique subjectives को इस तरीके से मेजर नहीं कर सकते हैं काडिन नंबर काम का मेजर नहीं कर सकते हैं next कि जो indifference currency दीज रबी है इस टिफैक्ट थे यानि captivis कर कि安दर Cardinal Numbers का जो इसलिए नहीं करते हैं क्यों आजीं資 होते है i optimistic का वो मेजर करने का वो ओर्डिनल नमबर के अंदर होता है तो यह more realistic measure है utility का one can say that कता हम यह कह सकते हैं one like a cup of coffee more than a cup of tea यानि कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं उसको बता रहे हैं कि हम यह कह सकते हैं कि cup of tea better है कि से cup of coffee better cup of tea से यानि कि इस तरह किसे हम comparison करके order में रख सकते हैं लेकिन उसको numbers में major define नहीं कर सकते one cannot quantify the difference तो यहाँ पे हम उसकी quantify नहीं कर सकते उसको quantity term में नहीं measure कर सकते कि difference कि है ज़स्ट हम उसको order में देख सकते हैं कि coffee better है cup of tea से लेकिन जो हमारे पास utility nc's होता है यह unrealistic होता है को कि हम इसमें काड़ी numbers को इस्तिमाल कर सकते हैं अगर इसका overview देखे तो हम क्या लिख सकते इसको अगर हम इसको लिखना चाहिए तो कैसे लिख सकते हैं तो हम अगर लिखती है superiority कि superiority क्या है दोनों में तो हम एक तरफ ले लेते हैं utility nc's को एक तरफ हम ले लेते हैं utility nc's को और दूसरी तरफ ले ले लेते हैं हम indifference curve को indifference curve को तो यहां पर हम indifference curve के बीच में और utility के बीच में हम अगर देखते हैं comparison करके तो हम first point यहीं रख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट में हम देख सकते हैं कि जो measurement होती है measurement जो measurement है वो कैसे करेंगे कि जो measurement की जाती है अगर बात की जाए utility analysis की तो यहां पर जो measurement करने का तरीका होता है वो क्या होता है cardinal होता है यानि कि जो हम इसमें measure करते हैं वो किस number में करते हैं cardinal numbers का मतलग है कि 1,2,3,4 है जो हम इसमें इस्तेमाल करते हैं जैसे example के लिए 1,2,3,4 इस तरीक किसे हम यूज करते हैं जब कि जो indifference करव होता है इसमें जो measurement करते हैं हम वो करते हैं ordinal numbers में यानि कि order में रखते हैं इसमें इसमें हम क्या यूज करते हैं यह क्या होती है यह बेटर माने जाती है यह कि यहां पर कहते हैं कि कितनी हम हमें जो numbers में रख सकते हैं को कि तो subjective होती है कितने की number हम दें तो जबकि यह ordinal के अंदर easy हो जाते हमें identify करना order में जब हम utility को है जो quantify करने के बज़ाए हम इसको क्या करते हैं qualitative की form में रखते हैं तो वो ज्यादा बैटर रहते है quantity यह होती है quality में मतलब orders को रख दी जाते हैं तो इसलिके पहला difference आता है तो इसका इंडिफरेंस को बैटर माना जाता है को कि order को इस्तिमाल करती है next ज यूट्रीटी अंसीस था वहां पर हमने यह assumption मानने थी कि जो कमडिटी है उसकी इंडिपेंडेंट होती है आदर सी यानिकि मैं अगर एक कमडिटी को यूज कर रहे है तो उसकी यूट्रीटी का इफेक्टर जो दूसरी कमडिटी के उपर जो नहीं पड़ेगा तो जब हम पड़के चलते हैं यूट्रीटी अंसीस को तो वहां पर कॉम्पलिमेंटरी गूड्स और सब्सीटीट गूड्स को हम सरड़ी नहीं कर पाते हैं रियल लाइफ में क्या होता है कि जो यूट्रीटी होती है डिफरन्ट कमडिटी के वो रलेट करते हैं दूसरा से इंडिपे होती है तो यहां पर अंडिविस्टिक अजसिंच इंडिपेंट्ट यूट्डी ये जो इसकी अ जर्चन Ó ऑफ इंडिपेंडडन्ट तो यहां पर तो यह मानके चलता है कि हाँ जो utility होते दो गुर्स की वो क्या होते है independent होती है जबकि यहाँ पर हम इस assumption का जो deny करते हैं नहीं मानते हैं यो utility agencies होते हैं उसमें मानते हैं कि जब हम एक community को consume करते हैं तो उसकी utility का effect दूसरी community को consume करने के उपर नहीं पड़ता जबकि कि यहाँ पर हम लेके चलता है कि अगर हम एक community को consume करता तो उसकी utility का effect दूसरी community के utility के उपर जरूर पड़ेगा तो यहाँ पर इस कार्म से जो यह फिर इंडिफरेंस कर वह जो बैटर हो गया किसे utility agency से next superiority आती है कि जो margin utility of money जो हम utility एंसी पड़ते तो उसमें पढ़के चलता है इस assumption को कि जो margin utility of money होती है वो constant रहती है जबकि real life में ऐसा नहीं होता कि margin utility of money हो constant रहे तो इंडिफरेंस कर वह फ्री है इस assumption से जो कि unrealistic assumption है utility एंसीज की there is no need of this assumption at all under indifference curve के अंदर जो यह assumption है कि margin utility of money constant को हम इस्तेबाल नहीं करते है यानि कि हम यहां पर third point ले सकते हैं वो क्या हो सकता है हमारा margin utility of money का यानि कि जो marginal utility of money है marginal utility of money यानि कि जो money की margin utility है वो हम utility अंसीज में क्या मान के चलता है कि यहां पर constant है कि क्या रहती है margin utility of money constant होती है जबकि इसमें हम ऐसा नहीं मानते कि यहाँ पर constant है जो नहीं रहती वो change होती जाती है तो यहाँ पर free assumption से इसकांस से इंडिफ्रेंस करवा है जब better हो जाता है utility analysis से next point आते है separation of income and substitution effect यानि कि कैसे हम अलग-अलग पढ़ सकते हैं इंकम और substitution effect को जब हम utility analysis of demand यानि कि जब हम demand utility analysis को पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम price effect को अलग नहीं कर सकते income effect से और substitution effect से जबकि इंडिफ्रेंस currencies में हम दोनों को अलग करके पढ़ते हैं तो what extent the effect of change in price हम देखते हैं कि किस हद तक effect पढ़ेगा अगर price में change आ रहे है income effect is due to income effect कितना पढ़ेगा and how much it is due to substitution effect यानि कि substitution effect कान कितना income effect पढ़ेगा कितना price में पढ़ेगा तो इसको हम अलग concept में समझते हैं इस कान से जो इंडिफ्रेंस currencies है वो more comprehensive explanation हो जाते theory of demand के regarding यानि कि utility analysis के अंदर जा हम demand को पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम price effect का जो अलग नहीं कर सकते income effect से और substitution effect से जबकि इंडिफ्रेंस currencies के अंदर हम जो देख सकते हैं कि effect है जो change in price का कितना पढ़ेगा रहा है किसके कान चेंज आ रहा है income effect है कान और कैसे कि तना चेंज आ रहा है जिनकी demand कम हो जाती है जैसे इनका प्राइस कम हो जाते है बट वेन प्राइस ओ इस गोड्स इंग्रीज जब इन गोड्स का प्राइस बढ़ जाता है तो income जो consumer की वह unchanged रहती है तो उस case में जो demand होती है वह भी क्या जाती है बढ़ जाती है इस case में जो utility anses होती है जबकि according to indifference curve अगर indifference curve की बात की जाए तो चेंज इन प्राइस ऑफ गिफन गोड्स के प्राइस में चेंज आ रहा है तो negative income factor बिकम मोर पावरफुल तो यहाँ पर जो negative income factor वह जादा पावरफुल हो जाएगा किसकी कंपेटवली सब्सिटुशन एफेक्ट के बजाए जो इंकम एफेक्ट है वह ज्यादा एफेक्ट डालेगा किसकी उपर गिफन गोड्स की उपर हैंस द्यू टो राइज इन प्राइस ऑफ दिस गोड्स के प्राइस बढ़ जाते हैं देर डिमांड और से एक्सेंट तो उन कि इफन गोड्स वो होती हैं जो घटिया व armpth होती हैं जो चांचे मिल जाती हैं अमए गिफन गोड्स है अब क्या हुँत है कि जैसे कंजूमर के जो इंकम है कंजूमर की इंकम के उपर कोई चेंज नहीं है तो यह Chun pense के जो जो प्राइसे हैं जो क्या हो Además बढ़ ग़ें तो consumer को ये खरीदनी महंगी लगेंगी तो इस कारण से consumer काँ shift कर जाता है Giffen Goods की उपर shift हो जाता है वेकि उसको Giffen Goods का मिलते हैं सस्ते मिलती है तो जैसे यहां पर प्राइजिस बढ़ जाते हैं तो consumer क्या करता है Giffen Goods की demand को क्या करता है जादा करनी शुरू कर जाते है तो इनकी demand को क्या करता है बढ़ा देते है तो इसी कारण से फिर जो Giffen Goods का Slope होता है वो क्या चलना होता है अप वर्ड जाना शुरू हो जाता है बढ़ना शुरू हो जाते है नेक्स्ट माल लेते हैं कि अगर प्राइसे जो अदर गृस के वो कम होगी है तो कंज्यूमर को असानी से अफोर्ड कर सकते है मैं आपको देते हूँ डाल्डा गी ले लेते है डाल्डा गी थोड़ा घटिया में आता है देशी यी थोड़ा बढ़िया में आ जाता ह। तो अगर मानलो कि देशीगी की रेट कम हो गई है तो consumer क्या कर गाए इसको afford कर सकते हैं आप consumer कर सकते हैं तो इस कार्ण से फिर वो given goods को छोड़ देगा जिससे given goods की demand क्या हो जाएगी कम हो जाएगी और consumer क्या करगा अधर goods का जो बढ़िया वाली goods को जो afford कर लेगा तो इसकी demand क कर देगा ज्यादा कर देगा तो यानि कि जब उसको दूसरी goods है जो बढ़िया वाली goods को महंगी बढ़ जाती है तो वो सस्ती की तरफ शिफ्ट हो जाता है क्योंको इसकी income के अंदर चेंज नहीं आया इसके पास income क्या है लिमिटेड है तो वो उस case में फिर क्या करें consumer घट होता है इस concept को समझाने में नाकाम याव रहा है जबकि इन्डिफरेंस करवेस ने इसको बिल्कुल बढ़े तरीके समझा दिया कैसे समझाया इसको हम दबारा फिर explanation को कवर करते हैं कहते हैं कि जो गिफर्म पेराडॉक्स रिलेट करता है उन इन फिर उन घटिया गूर्स से अनचेंज रहने के कारण तो इनकी डिमांड कहाते बढ़ जाती है फिर जैसे कि हमने यह केस पड़ा था कंजूमर ने क्या किया इंकम कॉंस्टेंट थी तो में गिव गूर्स होगी जब उसके प्राइस तो उसने क्या किया फिर सस्ती गूर्स करीदने शुरू कर दी यानि यूद्रेटरिंस के तो फेल होगा इस गिफन परेडॉक्स को समझाने में लेकिन जो हमारे पास इंडिफ्रेंस करवेंसी जा है वो बताता है हमें कि डिउट्टो चेंज इंदा प्राइज ऑफ गूर्स के प्राइज में चेंज आते है तो नेगटिव इंकम एफेक्ट है वह ज्यादा पावरफुल हो जाए किसके कान सब्सिटूशन एफेक्ट है यानि कि सब्सिटूट की नेगटिव इंकम एफेक्ट है वह ज्यादा इस असर डालेगे इसके अपर तो इसकान से जो डूट राइज इन प्राइज ऑफ इस गोड़ जाते तो डिमांड जो क्या जाएगे वह बढ़ जाएगी इस तरिक्के से करते जो इंडिफरेंस को ज़्यादा एक्स्टेंसी वह किसके कंपेटिवली जो पराण ही हमारी है नेक्स आता है एस्टिमेशन ओफ वैल फिर में क्या होता है कि यहां पर एक असर्टेंट टीम मिलती है कि विद अप करता है कि अगर प्राइज में चेंज आने के काल जो इंडिफरेंस करवा मूव कर गया अप वर्ड की तरफ इट वूड मीन इंक्रीज इन इस वैल फिर जादा हो रहा है चेंज दा इन प्राइस कैन बी कंवर्टिट इंटू चेंज इन रियल इंकम त्योंकि अगर प्राइ गोर्ट चैनीक करते हैं इस टेक्निक के बेस पर जो इस अटैंप्टी डू मिक्सर कंजुमर सर प्लस इन मोर सिंटिफीट वह सबस्ते हैं याने रियली स्टिक फांडेशन कि जो बेस होते योटडर numbers का attitudes के सब्सक्राइड नेगा बड़ेटि हैगे सब्सक्राइब करना यूट्रिटी को जो यूट्रिटी मेजर की जाएग वह कार्डिनल मेजर्मेंट कर सकते हैं यूट्रिटी को जब कि जब हम इंडिफरेंस कर्वंसी गता हैं जो कार्डिनल मेजर्टी को मेजर करना जो कि गलत है रियल आफ्र नहीं गल सकते हैं जब हम पटते हैं indifference activities को इसको बेस होता है वो रहता है diminished marginate of substitution जो कि इत दिये life में पाया भी जाता है short indifference oyun質 is more realistic करता है अगर short में बास की जाए तो इन्डिफरेंस के जEDर realistic रहता है और यह improved ULT वाइने का अग्र हम इसका overview लें तो overview में हम समझते हैं कि सुपीरियर कैसे है इंडिफ्रेंज कर यूटरी एंजी के comparatively जब हम measurement करते हैं यूटरी एंजी में cardinal numbers के इस्तेमाल करते हैं 123 जबकि हम इंडिफ्रेंज करव के अंदर ordinal numbers जिसमें रंक कोतर स्का इस्तेमाल करके चलते हैं जो assumption रहती है इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें सब्सक्राइब करते हैं तो वहां पर हम प्राइस इफेक्ट को अलग नहीं कर सकते हैं इंकम एफेक्ट से और सब्सक्राइब इफेक्ट से जबकी हम इंडेफ्रेंस कर्व में हम इसको साघ्रिगर्ट कर सकते हैं इंकम ईफेक्ट और सब्सेटीशन इफेक्ट को यह जो हमारे पास uteriancies है ये fail हो जाता है given goods की case को समझाने के लिए जबकि यहां पर indifference curve के अंदर है जो ये explain करता है given goods का case with the help of kiss की help से income or substitution effect की help से जो हमें given goods की case को समझाने में पिलकुल set रहते है तो इस तरीके से बच्चों हम comparative करने से ये जान गई है कि जो indifference curve है वो uteriancies के comparative ले ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि ये थोड़ा realistic बना गया है तो इस तरीके से हमने indifference curve का जो superior बोले है इस तरीके से बच्चों के class दिया आज की next class फिर्म कवर करेंगे criticism क्या रहती है indifference curve एंसे की ऐसी ही regular वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce efficiency को subscribe like and share करें